इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें।
हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल स्टडी रूप एजुकेशन में स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम शिक्षक भर्ती परीक्षा के लिए हिंदी भाषा के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे जो कि CGVYAPAM परीक्षा में विगत वर्षों में पूछे गए हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, अघोष अल्पप्राण व्यंजन का चयन कीजिए। ऑप्शन ए है क, ऑप्शन बी है थ, ऑप्शन सी है ज और ऑप्शन डी है य। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए क। अघोष अल्पप्राण व्यंजन के अंतर्गत का आता है। अगला प्रश्न, हिंदी में पश्च स्वर हैं। ऑप्शन ए है ई ई ए, ऑप्शन बी है ई आ आ, ऑप्शन सी है आ आ उ और ऑप्शन डी है उ उ ओ। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी उ उ ओ एक प्रकार का पश्च स्वर है। अगला प्रश्न है, किसी भी भाषा में वर्तनी की एक रूपता स्थिर की जाती है। ऑप्शन ए है ध्वनियों की सुंदरता के लिए, ऑप्शन बी है ध्वनि को सही ढंग से उच्चारित करने के लिए, ऑप्शन सी है ध्वनियों के तीव्र प्रवाह के लिए और ऑप्शन डी है ध्वनियों की एकरूपता के लिए। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी ध्वनियों को सही ढंग से उच्चारित करने के लिए वर्तनी की एकरूपता स्थिर की जाती है। अगला प्रश्न है, संज्ञा के रूप में परिवर्तन होता है। ऑप्शन ए है विशेषण संधि के कारण, ऑप्शन बी है संधि समास के कारण, ऑप्शन सी है काल सर्वनाम के कारण, ऑप्शन डी है लिंग वचन परसर्ग के कारण। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी लिंग वचन परसर्ग के कारण संज्ञा के रूप परिवर्तित होते हैं। अगला प्रश्न है, समास का अर्थ होता है। ऑप्शन ए है संक्षेप, ऑप्शन बी है विस्तार, ऑप्शन सी है व्याख्या, ऑप्शन डी है प्रयोजन। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए संक्षेप। समास का अर्थ संक्षेप होता है। अगला प्रश्न है, लेन देन में कौन सा समास है? ऑप्शन ए है अव्ययीभाव समास, ऑप्शन बी है इतरेतर द्वंद्व समास, ऑप्शन सी है समाहार द्वंद्व समास, ऑप्शन डी है प्रादि बहुव्रीहि समास। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी इतरेतर द्वंद्व समास। लेन देन में इतरेतर द्वंद्व समास होता है। अगला प्रश्न है, द्वंद्व समास के कितने भेद होते हैं? ऑप्शन ए है दो, ऑप्शन बी है तीन, ऑप्शन सी है चार, ऑप्शन डी है छः। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी तीन। द्वंद्व समास तीन प्रकार के होते हैं। अगला प्रश्न, विद्यार्थी कक्षा से निकले हैं, यह भूतकाल के किस रूप का उदाहरण है? ऑप्शन ए है आसन्न भूत, ऑप्शन बी है सामान्य भूत, ऑप्शन सी है पूर्ण भूत, ऑप्शन डी है हेतु हेतु मत भूत। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए आसन्न भूत। विद्यार्थी कक्षा से निकले हैं में आसन्न भूतकाल है। अगला प्रश्न, व्युत्पत्ति की दृष्टि से धातु के कितने प्रकार होते हैं? ऑप्शन ए है पाँच, ऑप्शन बी है दो, ऑप्शन सी है सात, ऑप्शन डी है एक। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी दो। व्युत्पत्ति की दृष्टि से धातु के दो प्रकार होते हैं।
अगला प्रश्न है, अवरोधी व्यंजन में ऑप्शन ए है हवा तीव्र गति से निकलती है, ऑप्शन बी हवा मंद गति से निकलती है, ऑप्शन सी है हवा रुक जाती है और ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी हवा रुक जाती है। अवरोधी व्यंजन में हवा रुक जाती है। अगला प्रश्न है, कमल नयन शब्द में कौन सा समास है? ऑप्शन ए है अव्ययीभाव समास, ऑप्शन बी है द्वंद्व समास, ऑप्शन सी है कर्मधारय समास, ऑप्शन डी है बहुव्रीहि समास। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी कर्मधारय समास। कमल नयन में कर्मधारय समास है। कर्मधारय समास में उपमेय उपमान और विशेषण विशेषण से संबंध होता है। अगला प्रश्न है, वर्तनी की दृष्टि से कौन सा शब्द सही है? ऑप्शन ए है व्यावसायिक, ऑप्शन बी है व्यावसायिक, ऑप्शन सी है व्यावसायिक और ऑप्शन डी है व्यावसायिक। अगला प्रश्न है, पाठक का स्त्रीलिंग रूप है। ऑप्शन ए है पाठकी, ऑप्शन बी है पाठिका, ऑप्शन सी है पाठकिन और ऑप्शन डी है पाठका। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी पाठिका। पाठक का स्त्रीलिंग रूप होता है पाठिका। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से हथियाना क्रिया का प्रकार चुनिए। ऑप्शन ए है नाम धातु रूप, ऑप्शन बी है सकर्मक, ऑप्शन सी है अकर्मक और ऑप्शन डी है समापिका। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए नाम धातु रूप। हथियाना क्रिया में नाम धातु रूप है। और इस वीडियो का आखिरी प्रश्न, घुड़दौड़ शब्द में किस तत्पुरुष समास का उदाहरण है? ऑप्शन ए है करण तत्पुरुष, ऑप्शन बी है कर्म तत्पुरुष, ऑप्शन सी है संप्रदान तत्पुरुष और ऑप्शन डी है संबंध तत्पुरुष। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी संबंध तत्पुरुष। संबंध तत्पुरुष में का के की विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। घुड़दौड़ शब्द का विच्छेद होता है घोड़ों का दौड़, तो यहाँ पर का विभक्ति का प्रयोग हुआ है, इस कारण यह एक प्रकार का संबंध तत्पुरुष समास होगा। तो ये हुए कुछ महत्वपूर्ण MCQ क्वेश्चन। अगर आप ऐसे और वीडियो पाना चाहते हैं तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।